नमस्कार दोस्तो रामा नेस्न लौजर फ्रॉम देंडिकर जैसे कि हमारे एस्टॉलोजी के उपर एपिसोड आ रहे हैं और आप भी बहुत उस चीज़ को सरा रह रहे है लाइप कर रहे हैं नाइक कर रहा है है agement कर रहे हैं और उसे हमारा हौशला भी बढ़ता है आज का हमारा टापिक है राहू ग्रहे कर उपर हमारा पांचमा एपिसोड है बेसिक नॉलेज फोर राहू राहू क्या है? सबसे पहले इस चीज़ को समझेगा ये राक्षिसी प्लैनेट है अगर ये देने पर आजाए तो आप समझेगा वारे नियारे लेने पर आजाए तो बिल्कुल जीरो ये वो प्लैनेट है सबसे पहले समझेगा इसे क्या बोला जाता है अस्तॉलजी के अंदर शाय ग्रहे इन्हें खुली आँखों से नहीं देखा जा सकता है जैसे साथ ग्रहे हैं, सूरय, चन्द्र, मंगल, भूध, ब्रस्पति, शुक्र, शनी इन्हें आप दे सकते हैं आकाश मंडल में इन्हें आप जो हमारे एक्ईप्मेट्स बने हुए हैं, जो हमारे डिवाइस हैं साइंटिस्ट उन्हें देख सकते हैं और राहू के तू छाया ग्रहे है इनको नहीं देखा जाता है बोलते हैं जिस जगा पे शनी ग्रहे खड़े होते हैं उनकी शेड़ो है ये क्योंकि इसकी नेचर विलकुल शनी की तरह ही है अगर राहू बुरा हो जाए जानि के बैट तो क्या रिजर्स आएंगे दोस्तो देखे बुरा हो जाए तो स्मोकिंग में बंदा फस जाता है ये वो बंदे हैं जो चेंड स्मोकर है इनकी एका सिगरेट से कुछ नहीं होगा ये तो डिबियें पी जाते हैं सारा दिन के अंदर एक चीज़ और नोट करिएगा जिसका राहू खराब होगा जो चेंड स्मोकर होगा उसके जो लिप्स होंगे वो काले होंगे देखना आप जल जाते हैं क्योंकि धुआ हैं अंदर लेंगे तो जो लिप्स हैं वो काले हो जाएंगे अब दूसरी बात मीट मास का तो वो इतना शुकीन होगा बात छोड़ लिए वो हफते में हो सकता है को यह का दिन मैं बोल ली सकता हूं ने तो सेवन डेज ऐसा बंदा मीट और मास खाना चाहता है तामसिक प्रविती है राक्ष सी ग्रह है यह उस वज़ा से मीट मास की तरफ जो एक आपका ध्यान है वो बढ़ेगा जादा खाएंगे मदीरा शराब बेवज़ा शराब पीते हैं लोग सुबह कहीं तो लोग ऐसे हैं हमारे मेरे अपने जानकार हैं वो चंडिगर में रहते हैं तो उनके फादर साब की बात कर रहे हैं वो सुबह ही अरली वो तो बोर्शी शराब से शुरू करते हैं अब देखिए क्या चीज ह हूँगा यहां पर जैसे स्मैक लेना जब यूथ है आजकल कहीं बार आपने देखा होगा ऐसी चीजों की तरह बच्चों का ध्यान बहुत ही ज़्यादा केंद्रित हो जाता है आजकल एक नई चीज आई हुई है दोस्तों हुकाबार लोग उसे बोलते हैं नहीं यह तो बहुत बढ़िया है यह एज़ॉइमेंट है यह राहु खराब की निशानिया राहु अगर आपको जिन्दगी में कभी नोट करना आपने वो काम किया हो जा ना किया हो एलिकेशन लगना सभाविक है आपके उपर राहु खराब चूरी की आदद कुछ ना कुछ ना कुछ चुराते रहना जेब कत्रे पॉकिट मार ये भी राहु के इंडराते हैं तो दोस्तों इसको कैसे सुधारा जा सकता है क्या टिप्स हैं क्या चीजे हैं जिनको हम अप्लाई करेंगे अपनी लाइफ के अंदर और आगे बढ़ते चले जाएंगे अभी तो बात हो रही है हमारी सिरफ बुरा और अच्छे के उपर अब अच्छा ही क्या है वो भी सुन लीजी गया ऐसे लोगों के अंदर बहुत होंसला होता है कांफिडेंस की कोई कमी नहीं है अत्याधिक कांफिडेंस होंसला दूसरी बात जितने पहलवान हैं जो पहलवानी कर रहे हैं चाहे वो इंडिया स्टेट लेबल पे हैं डिस्टिक लेबल पे है जा ओलम्पिक्स में है जा किसी भी लेबल पे है गोल्ड मेडलिस्ट हैं सिल्वर हैं अगर वो पहलवान है तो राहू अच्छा था तब ही वो पहलवान बने वरना जीरो अब इससे आगए चलते हैं जिसका राहू अच्छा होगा उसे किसी भी टास्क में फैक दीजिए दोस्तों बहुत शार्प होगा वो बंदा बहुत दिमाग होगा उसका पचास बंदे उसको मारने के लिए आजाए तो भी वो पता है उसने कैसे निकलना है उसके पास सारी टेक्निक्स हैं वो हाथ जोड़कर पता नहीं क्या ड्रामा करके क्या सिच्छेशन क्रेट करके वहां से निकल सकता है एक और चीज इसी के साथ जोड़ देते हैं राहू का जो प्रभाब है अगर जिसका राहू अच्छा है उसकी जेब में अगर एक सिंगल पैनी भी नहीं है तो वो शोरून पर चड़कर ऐसी बाते करेगा आप हैरान हो जाएंगे स्टाइल उसका कुछ अलग होगा क्यों कॉन्फिडेंस बहुत है होसला बहुत है यह वो बंदे हैं जो डारेक्ट आपकी आँखों में आखे डालकर जूट बोल देंगे और आप सचमान लेंगे इसी चीजे हैं राहू से related नेगटिव फिर्म मैंने बोला है आप दिखेगा ये नेगटिव फिर्म जैसे एक आपको पता है टेरिस्ट है उसामा बिल लाधेन जो हाल ही में जिनकी अभी डेथ होई है उसामा बिल्लादेन है क्या ये टेररिस्ट थे राहू ने इनको ऐसा उजागर करा दुनिया में ये च्छागे इंडिया में इनके नाम की फिल्मे बन गई तेरे बिन उसामा लोगों ने टीशर्स पे इनका वो जो पिक्चर थी छपवाली कुछ कार्टून्स बन गए कुछ कुछ क्या हो गया राहू ने नेग्टिव फिर्म दी पूरे वर्ल्ड में गो आगे आगे बन्दा ऐसी बहुत सारी चीजे हैं राहू से रिटर पांसो एपिसोड भी आजे तो भी कम है मैं तो बूलता हूँ तो दोस्तों ये कुछ बेसिक नॉलिज है राहू से रिटर आपको आगे भी नॉलिज देंगे धुआ क्योंकि मैंने बताया है ये धुआ है राहू को पकड़ पाना असान नहीं है लाल किताब में एस्तोलोजी में ये भी बोला गये ये बिगडा हुआ बिगडेल हाथी है अब देखिए जो बिगडा हुआ हाथी है काबू कर लेंगे वो तो किसी काबू नहीं आएगा दोस्तों ऐसी धेरों लाखों चीज़े आपके लिए लेकर आते रहेंगे एस्टालोजी के माथियम से उसके लिए आपको करना क्या है ये तो हम बात कर रहे हैं यूट्यूब के उपर आपसे अब आपने करना है दोस्तों फेस्बुक पे हमारे पेज बने हुआ है ट्वेटर पे हैं इंस्टाग्राम पे हैं अब यहाँ जाएए हमें फॉलोग करिए और मैं प्रॉमिस करता हूँ डे बाई डे आपको नॉलेज आती रहेगी एस्टालोजी की और नॉलेज बने चीज़ें आपकी तरफ सेंड करते रहेगे अगर आप परसनली मेर से मिलना चाहते हैं दूर बैठे हैं आना मुश्किल है नीचे सिक्रीन पर नंबर डिस्पले हो रहे हैं फोन उठाएए कॉल करिए और एपॉइंटमेंट लीजे तो दोस्तों मिलते हैं बहुत जल तब तक के लिए नमस्क्र धेनवाद अवे निस्टिए